REET के होनहारों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। हम बात कर रहे हैं पहले यूनिट की और अभी तक पहली यूनिट ही चल रही है, लेकिन उसके अंदर बात कर रहे हैं सूक्ष्म सूक्ष्म जीव की और सूक्ष्म जीव के अंदर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर जीवाणु की। और जीवाणु में आज हमें बात करनी है जो टॉपिक है जीवाणु की संरचना। जीवाणु की संरचना। देखिए, जीवाणु की संरचना जो बनी होती है मुख्यतः से उनको चार भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं। मोटी मोटा तौर से मैं यहाँ पर विभक्त कर रहा हूँ। सबसे पहले बात करते हैं कैप्सूल की। कैप्सूल की बिना समय समय गवाए आप फटाफट लिखिए। ये कैप्सूल के बाद में आती है कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति, क्योंकि आप जानते हैं कि समय बहुत कम है। कैप्सूल बाहर होगा, उसके बाद में आ गया कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति के बाद में आ गया कोशिका कोशिका झिल्ली, झिल्ली, कोशिका झिल्ली आंतरिक संरचना है। कोशिका झिल्ली के अंदर कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य है। और द्रव्य के बाद में आएगा हमारे पास में एक अलग से पदार्थ पाया जाता है, उसे हम उस पदार्थ को कहते हैं न्यूक्लियोइड, न्यूक्लियोइड, न्यूक्लियोइड। तो यहाँ पर हम चार चीज़ें, पांच चीज़ों में विभक्त करेंगे। सबसे पहले कैप्सूल आएगा, कोशिका भित्ति आएगी, कोशिका झिल्ली आएगी, कोशिका द्रव्य आएगा और न्यूक्लियोइड। तो इस प्रकार से सबसे बाहरी बाहर जो आवरण होता है उसे बोलते हैं कैप्सूल। कैप्सूल जो है, क्या कैप्सूल जो अपन जो जानते हैं वो एक जीवाणु को आवृत करने वाली बाहरी संरचना है जो जीवाणु को पूर्ण रूप से ढक देता है। ध्यान से बात को समझना, जीवाणु को बाहर से ढकने वाली संरचना कौन सी है, वो कौन सी है, कैप्सूल है। कोशिका भित्ति के ऊपर कौन होगा, कैप्सूल है। कोशिका भित्ति के भीतर कौन होगा, कोशिका झिल्ली होगी। तो यहाँ पर समझने वाली बात क्या हुई कि ये एक विशेष प्रकार की कोशिका है और किसका बना होता है, तो पॉलीसैकेराइड्स का बना होता है। क्या होता है ये, पॉलीसैकेराइड्स, सैकेराइड, पॉलीसैकेराइड्स का बना होता है। मतलब किसकी बात कर रहा हूँ मैं, मैं कैप्सूल की बात कर रहा हूँ। और जीवाणु की संरचना में सबसे बाहर की तरफ, अगर मान लो ये कोई जीवाणु है तो इसमें सबसे बाहर की तरफ एक आवरण होगा। इस आवरण को हम क्या बोलेंगे, कैप्सूल बोलेंगे। और वो सबसे बाहर किस प्रकार बना होगा, पॉलीसैकेराइड्स बना होता है। कभी-कभी इसके अंदर क्या होगा, तो नाइट्रोजन के तत्व भी पाए जाएंगे। जितने भी नाइट्रोजन के कोई तत्व या पदार्थ हैं उनकी उपस्थिति भी क्या होगी, इसके साथ में होगी। और जो जीवाणु हैं उनके ऊपर अगर कैप्सूल पाया जा रहा है तो उन्हें हम एस से लिखेंगे। किससे लिखेंगे, ऐसे जीवाणु जिनके ऊपर कैप्सूल पाया जा रहा है उसे पर क्या लिखेंगे भैया, एस लिखेंगे। एस का मतलब होता है स्मूथ यानी कि चिकना, चिकना। और जिन जीवाणु पर कैप्सूल की उपस्थिति उसे एस से लिख रहे हैं। और ऐसे जीवाणु, ऐसे जो एस वाले जीवाणु हैं उनके ऊपर कभी भी कशाभिक नहीं होगा।
कशाभिक नहीं होगा। ध्यान देने वाली बात है, ऐसे जीवाणु पर कभी भी कशाभिक नहीं होगा। क्या इंपॉर्टेंट चीज़ हुई? सबसे बाहर की तरफ जो आवरण पाया जा रहा है सजीवों में, जीवाणुओं के अंदर, वो जीवाणु में कौन सा है? कैप्सूल है। और बाहर की बाहर उसे कौन सा बना हुआ है? पॉलीसेकेराइड से बना हुआ है। उसके साथ में कौन है? नाइट्रोजन कारक बने हुए हैं। और इसके ऊपर क्या होगा? इसको अपन क्या बोल रहे हैं? एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं इसको। और एस का मतलब क्या हुआ? चिकना होता है। और चिकने के साथ साथ में इसमें क्या नहीं होगा? कशाभिक नहीं पाए जाएंगे। वैसे भी आप जानते हैं, आपके पास में अगर कंबल है और कंबल को आप जरा सा देखते हैं, ऐसे उदाहरण दे रहा हूँ, कंबल है तो देखते हैं कंबल के ऊपर चिकनाहट नहीं होती है, रफनेस होती है, उसके ऊपर थोड़ा रफ होता है, वो खुरदरापन होता है, तो अपन चिकना नहीं बोलेंगे उसको, खुरदरा बोलेंगे। जीवाणु में चिकना कहते हैं या कशाभिक होता है। अब ऐसी बात करते हैं जिन जीवाणु के अंदर क्या होगा, आर जीवाणु। आर जीवाणु कौन होंगे? ऐसे जीवाणु जिनके अंदर क्या होगी, सतह चिकनी नहीं होगी। चिकनी नहीं होगी अर्थात उस पर क्या होगा, कैप्सूल पाया जाएगा नहीं, क्योंकि कैप्सूल जिनमें पाया जाएगा उनके अंदर क्या होगा, कशाभिक नहीं होंगे, और जिनमें कैप्सूल नहीं पाया जाएगा उनमें कशाभिक होंगे, और कशाभिक होने वाले कभी भी चिकने नहीं होते। ये किसकी बात हुई? कैप्सूल वाले भाग की बात हुई। दूसरी हमारे पास में आती है कोशिका भित्ति। सेकंड पॉइंट क्या आएगा? कोशिका भित्ति। ऊपर से मिटा देते हैं इसको, ताकि समझ पाए अपन। कैप्सूल को मिटा देता हूँ मैं। कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति समझने के लिए आपको दिमाग लगाना होगा। CELLWALL या कोशिका भित्ति जीवाणुओं के अंदर एक विशेष प्रकार की बाहर की ओर है ना, बाहर की ओर यानी कि कोशिका झिल्ली के ऊपर, ठीक कोशिका झिल्ली के ऊपर एक कठोर संरचना पाई जाती है, उसे कोशिका भित्ति कहते हैं। कौन सी संरचना? ये कठोर संरचना पाई जाती है, उसे अपन क्या बोल रहे हैं, कोशिका भित्ति के नाम से जानते हैं। अब देखना ये होगा कि कोशिका भित्ति जो है रियल में जीवाणु की जो कोशिका भित्ति होती है वो किसकी बनी होती है, तो ये बनी होती है हमारे पास में प्रोटीन की, वसा की और लिपिड की। लिपिड यानी वसा, प्रोटीन है ना, प्रोटीन और वसा के साथ साथ में इन सबसे निर्मित एक विशेष प्रकार की संरचना पाई जा रही है। तो बाहर की तरफ अंदर यानी कि बाहर से थोड़ा अंदर, एक ऊपर बाहर हो गया, उसके अंदर की तरफ और कोशिका झिल्ली के ठीक ऊपर एक विशेष प्रकार का आवरण है जो कैसा है, कठोर होता है। कैसा आवरण होता है? ये एक प्रकार का आवरण है जो कि क्या होता है, कठोर होता है। और किससे बना हुआ है, तो ये प्रोटीन और वसा से बना हुआ है, है ना। इनमें एक विशिष्ट प्रकार का मैं कहूँगा पेप्टाइडोग्लाइकेन, एक विशेष प्रकार का क्या होगा, पेप्टाइडोग्लाइकेन पदार्थ पाया जाएगा। किसके अंदर की बात कर रहा हूँ, कोशिका भित्ति की मैं बात कर रहा हूँ। कोशिका भित्ति जो है प्रोटीन और वसा से निर्मित है, विशेष प्रकार का पदार्थ पेप्टाइडोग्लाइकेन पाया जाता है और कठोर होता है अत्यधिक ये। अच्छा, कठोर संरचनाओं के साथ साथ में इनमें क्या होता है कि दो प्रकार के जीवाणु पाए जाते हैं। एक तो होता है ग्राम पॉजिटिव और एक होता है ग्राम नेगेटिव। दो प्रकार के जीवाणु होते हैं, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव, है ना।
तो ग्राम पॉजिटिव जो जीवाणु होता है उनमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो याद रखना, एक तो लिखना टी, फिर लिखना काई, है ना, याद रखना टी काइक, टी के साथ में काइक, टी तो ऐसा लिख देना, है ना, और काइक, तो टी काइक याद हो जाएगा आपको। कौन सा अम्ल पाया जाता है? टीकाइक अम्ल पाया जाता है। ग्राम पॉजिटिव के अंदर टीकाइक अम्ल पाया जाता है। जबकि इसमें कौन सा होगा? लाइपो, यहाँ लाइको कर देते हैं, हाँ लाइको पॉलीसेकेराइड। मेरी बात समझ में आ रही है? ग्राम नेगेटिव के अंदर लाइकोपॉलीसेकेराइड्स प्रकार का अम्ल पाया जा रहा है, जबकि ये ग्राम पॉजिटिव के अंदर टीका टीकाइक प्रकार का अम्ल पाया जा रहा है। तो बात समझने जैसी क्या हो गई कि अगर हम बात करें कोशिका भित्ति की तो प्रोटीन युक्त कठोर होती है और टीकाइक यानी कि ग्राम पॉजिटिव में, और लाइकोपॉलीसेकेराइड्स किसमें होगा? ग्राम नेगेटिव में। तो और इसके साथ में क्या पाया जाएगा? पेप्टाइडोग्लाइकेन पाया जा रहा है। ये विशेष प्रकार की बात किसकी हुई? कोशिका भित्ति की अपने बात करी। अब आती है कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली जो है वो कोशिका भित्ति के ठीक भीतर पाई जा रही है। कोशिका झिल्ली जो है, है ना, जीवाणु की जो कोशिका झिल्ली है वो किसके अंदर पाई जाती है? कोशिका भित्ति के ठीक अंदर की तरफ पाई जा रही है। यानी कि ये वाली जो संरचना है, ये अंदर वाली तीसरे नंबर वाली जो संरचना है वही क्या है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यानी कि प्लाज्मा झिल्ली या कोशिका झिल्ली के नाम से जान रहे हैं अपन, कोशिका प्लाज्मा मेम्ब्रेन या कोशिका झिल्ली के नाम से जान रहे हैं। तो इसकी भी कुछ खासियत है, ये भी अपने आप में महत्वपूर्ण है। कोशिका भित्ति को यहाँ से मिटा देते हैं, है ना। अब इसकी क्या खासियत है? कोशिका झिल्ली जो होती है एक प्रकार की प्रत्यास्थ होती है, प्रत्यास्थ, प्रत्यास्थ होती है। प्रत्यास्थ का मतलब समझते हैं जो रबर की तरह हो, खींचा जा सके, थोड़ी लचीली प्रकार की होती है। तो कोशिका झिल्ली जो होती है प्रत्यास्थ होती है और ये वर्णात्मक होती है, वर्णात्मक पारगम्य। पारगम्य का मतलब होती है एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवेश करना। और वर्णात्मक पारगम्य का मतलब क्या हो गया? वर्णात्मक पारगम्य का मतलब क्या हो गया? वर्णों को यानी कि रंगों को सेलेक्ट करके एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवेश करवाए, उसे अपन क्या बोलेंगे? वर्णात्मक पारगम्य होती है। किसकी बात कर रहा हूं मैं? ये बात कर रहा हूं कोशिका झिल्ली की मैं बात कर रहा हूं। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा, कोशिका झिल्ली भी हमने यहाँ पर क्लियर कर ली है। कोशिका झिल्ली प्रत्यास्थ होगी और वर्णात्मक पारगम्य होगी। ये समझने के बाद में आखिरकार इसमें कौन सी संरचना नहीं पाई जाती, तो इसमें स्टेरोल्स एक संरचना है वो स्टेरोल्स नहीं पाई जाएगी। साथ में एक विशिष्ट प्रकार की अंतर्वलयन पाया जाएगा, इस प्रकार का वलयन हो जाएगा। इस प्रकार का क्या हो जाता है? वलयन हो जाएगा। यानी कि प्लाज्मा झिल्ली में कोशिका जो जीवाणु की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, कोशिका झिल्ली जो है वो अत्यधिक फोल्ड हो जाती है और बीच बीच में इन फोल्ड के बीच में कई श्वसन अंग रह जाते हैं। क्या रह जाते हैं? श्वसन अंग। मैं यूँ कहूँगा यहाँ पर श्वसन एंजाइम, क्या रह जाते हैं? श्वसन एंजाइम रह जाते हैं। जीवाणुओं में एक विशिष्ट प्रकार का जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लाज जीवाणु की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसका जो फोल्ड होता है, वलयन होता है, वलयन में श्वसन एंजाइम की उपस्थिति होती है। किसकी उपस्थिति होती है? श्वसन एंजाइम की उपस्थिति होती है। इस संरचना को एक विशिष्ट नाम से जानते हैं जिसे बोलते हैं मेसोसोम्स या मेसोसोम्स। मेसोसोम्स एक विशेष प्रकार की संरचना है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि मेसोसोम्स क्या है, तो एक विशिष्ट प्रकार की संरचना है। इसी को जीवाणु का इंपॉर्टेंट डाल के लिखना बहुत महत्वपूर्ण है। जीवाणु का, जीवाणु का माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, जीवाणु की माइटोकॉन्ड्रिया के नाम से भी जाना जाता है। इसी को क्या कहते हैं? जीवाणु की माइटोकॉन्ड्रिया के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको कोशिका भित्ति, कैप्सूल, कोशिका झिल्ली की बात कर ली। दो पॉइंट यहाँ पर हमारे पास में रह रहे हैं, कोशिका द्रव्य और न्यूक्लियोइड। कोशिका द्रव्य और न्यूक्लियोइड के साथ पढ़ना है हमको अगला लाभ और हानि को भी, ये होगी अगली क्लास में। तब तक आप लगातार बने रहिए। फिर कहूँगा आपको लाइक करें ना करें ये आपका विवेक, लेकिन सबको शेयर करें, ये आपके लिए अनिवार्य है। जय हिंद, जय भारत।